पिछले 70 सालों में ये प्रश्ण के लिए लड़ाई की, जितने भी सेनिकों ने अपनी जान गवाई, मुझे लगता है हमारा योगदान काफी नहीं है इसे समर्थन देने के लिए, मुझे लगता है सबसे जाजा योगदान अगर किसी का है, तो पिछले 70 सालों के लिए ये जितने सेनिकों ने, जवानों ने, वो बॉडर पे अपनी जवान सहीद हुए, ये उनका क्रेडिट है, उनका सबाधिकार है, कोई पार्टी, कोई पत्स, किसी के भी हक में ये नहीं जाता है, ये इंसानियत के हक में जाता है, मुझे लगता है एक युवा के नाते, और एक एक देश की नागरिक होने के नाते में आप लोगों को, आपको मेरी फीलिंग्स बताना चाहूंगी, कि जब से कल राज्य सभा में ये निर्ने हुआ, तो सोना मुश्की था कि कब हम जाके ये बिल का समर्तन करेंगे, कि हमें इस बिल में हमारा योगदान कैसे रहेगा, 15 अगस्ट को आने के लिए शायद और आट-दस दिन बाकी है, तो मुझे लगता है ये सही आज़ादी, आज होगी और आज बिल पास होने के नाते होगी, और मुझे लगता है कि जब हम कश्मीर घुमने जाते हैं, तो कश्मीर के लोग हमें पूछते हैं, आप भारत से हो, अगर वो भारत का अंग होता आज तक, अगर वहां के लोग हमें अपना अंग मानते हैं, भारत को अपना अंग मानते हैं, तो वो कभी हमसे ये प्रस्ट नहीं पूछते हैं, कि आप भारत से हो, कि आप कहीं और से हो, अगर उने इंडिया से हो, तो मुझे ऐसा लगता है, आज के बाद, जम्मू कश्मीर, मेर तू मिनेंट संडी, अरे नाक तेल तेल चू मेर उपोजिशन पार्टी लोंदा रहा, नेन कुड़ ऑपोजिशन इंडिपेंडन उनना, नेन सपोर्ट चे सुनारू, तू मिनेंट सागंडी, और जब जम्मू कश्मीर में हम जाते हैं, ज ऐसा कभी महसूस नहीं हुआ, कि वो हमारे देश का अंग है, जिस तरीके से वो रहते हैं, जिस तरीके से उनके नौम से है, एजुकेशन से होस्पिलिटी है, वहाँ पर जो लोग सर्वाइब करने हैं, मुझे लगता है बहुत कम और आज, मैं आमिशा जी से आपका अभिन संदन करना चाहूंगी, मोधी जी जब स्पीच बोलते थे, भासन बोलते थे, कि मेरी 56 इंच की चाती है, और आज रियल माने में दिखा गया है, कि 56 इंच कीचे बोलते हैं, पहले सेशन में, पहले सेशन में लाकर सभी लोगों के सामने, एक सुन्दर का है, जब तक सूरज चान रहेगा, कश्मीर हिंदुस्तान का अंग रहेगा, और अमिशा जी और मोधी जी आपका नाम हर दिल में, हर जुबान में रहेगा, इसे कोई खतम नहीं कर सकता, और इस बिल को समर्चन करने के लिए, मैं यहां खड़ी हूँ और सभी सदिश्यों से भी, जिनों ने इस बाद धन्यवाद और सभील को सपोर्ट करते हैं, स्री रमेश बिदूरी, नेक्स पहिकर स्री रमेश बिदूरी